दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि instagram Ki Dusari Id delete कैसे किया जाता है, instagram का दूसरा account delete करने का सही तरीका क्या होता है 2023 में। दोस्तों अगर आपके पास भी एक account से अधिक account है और आप उसको delete करना चाहते हैं तो आप कैसे delete कर सकते हैं, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने instagram का दूसरा account या दूसरी id delete कैसे किया जाता है या कैसे करते हैं 2023 में न्यू अपडेट के साथ। तो अगर आप भी अपने instagram Ki Dusari Id delete करना चाहते हैं और आप delete नहीं कर पाते हैं तो इस वीडियो में, इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने instagram की जो दूसरी id है उसको 100% delete कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो instagram Ki Dusari Id delete करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन के अंदर instagram एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। अब दोस्तों आपने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके instagram id आ चुकी है। अब यहाँ पे नीचे आपकी प्रोफाइल देखने को मिलेगी, तो आपको अपने प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है। जैसे आप अपने प्रोफाइल पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे मैं अब दूसरी id लॉगिन कर लेता हूँ, जिससे दोस्तों मैं आपको आसानी से delete करके दिखा पाऊँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारी instagram की दूसरी id है यहाँ पे आ चुकी है और दोस्तों मैं इसी को delete करके दिखाने वाला हूँ। तो आपको इस पर क्लिक करना है और ये id लॉगिन हो जाएगी। लॉगिन होने के बाद दोस्तों सिंपली से आपका मतलब ये ओपन हो जाएगा और दोस्तों यहाँ पे नीचे आपकी प्रोफाइल देखने को मिलेगी, तो आपको अपने प्रोफाइल पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे फिर दोस्तों आपके यहाँ पे account आ जाएगा और कोने में आपको थ्री लाइन देखने को मिलेगा, तो आपको थ्री लाइन पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको सबसे ऊपर सेटिंग्स एंड प्राइवेसी वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों account सेंटर का ऑप्शन देखने को मिलेगा सबसे ऊपर फर्स्ट नंबर पे, तो आपको account सेंटर पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपका account सेंटर का पूरा ऑप्शन ओपन हो जाएगा और यहाँ पे सिक्योरिटी एंड पासवर्ड के नीचे ही, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के नीचे ही आपको पर्सनल डिटेल्स देखने को मिलेगा, तो आपको पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक कर देना है। जैसे आप पर्सनल डिटेल्स पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे account ओनरशिप एंड कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो आपको इसी पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे नीचे आपको डीएक्टिवेशन और डिलीशन का, डिलीशन का ऑप्शन आएगा, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं, अब यहाँ से आप कौन सा instagram account, instagram की दूसरी id delete करना चाहते हैं, तो दोस्तों मैं ये delete करना चाहता हूँ, तो दोस्तों मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। और सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। पहला तो ऑप्शन है डीएक्टिवेट account, दूसरा है delete account. डीएक्टिवेट का मतलब ये होता है कि दोस्तों आप अपने account को कुछ समय के लिए डीएक्टिवेट कर सकते हैं, और delete account का मतलब ये होता है कि आप हमेशा हमेशा के लिए अपने instagram को delete कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं कि instagram की दूसरी id delete कैसे किया जाता है। तो हम दोस्तों हमेशा हमेशा के लिए delete करना चाहते हैं तो इसको delete account पे क्लिक करके और कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे, अब यहाँ पे instagram पूछ रहा है कि भाई आप अपना instagram की जो दूसरी id है या दूसरा account है उसको क्यों delete कर रहे हो, क्या कारण है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे मैं आपको एक रीजन आपको चूज कर लेना है। तो यहाँ पे आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैं एक रीजन चूज कर लेता हूँ और कंटिन्यू पे क्लिक कर दे रहा हूँ। तो जैसे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और यहाँ से आपको अपना पासवर्ड डालना है, जो भी आपके instagram का पासवर्ड है। पासवर्ड डालने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। फिर से एक बार और कंफर्म आएगा कि आप अपने instagram account को delete करना चाहते हो कि नहीं दूसरी id. तो दोस्तों कंफर्म में क्लिक करके और आप क्लिक कर देंगे तो आपका जो instagram account है, instagram की दूसरी id वो delete हो जाएगी हमेशा हमेशा के लिए। मैं यहाँ पे delete नहीं किया हूँ, मैं आपको प्रोसेस बताया हूँ। तो आप इस हमारे बताए हुए प्रोसेस को अगर आप फॉलो करते हैं तो आप अपने instagram की दूसरी id बहुत ही आराम से delete कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर देना। जब तक के लिए नई वीडियो में फिर से मिलते हैं।